राजस्तान के सरहदी जिले बाड मेर से थार एक्सप्रेस के जिरिये लोग पाकिस्तान जाते हैं और पाकिस्तान से भी लोग इसी ट्रेन से हिंदुस्तान आते हैं करी 12 साल पहले बाॉडर पर बयसम की मुनाबाप पोस्ट के ठीक सामने पाकिस्तान ने अपना रेल्वे स्टेशन बनाया था जो की अब भारत के लिए बड़े ख़त्रे का सबब बन सकता है क्योंकि 12 साल पहले पाकिस्तान ने अंतरास्टे नियमों को दर्कनार करते हुए जीरो लाइन से महस 15 मीटर की दूरी पर ही एक अंतरास्टे रेलवे स्टेशन बना डाला भारत के लाख एतरास के बावजूद पाकिस्तान ने अपनी मर्जी चला और इस रेलवे स्टेशन का निर्मान करवा दिया यही से थारे एक्सप्रेस का संचालन किया जा रहा है दोनों देशों के बीच युद्ध और तनाव के हालातों में पाकिस्तान अपने इस रेलवे स्टेशन का इस्तमाल अपने नापाक पंसुबु को अंजाम देने के लिए भी कर सकता है रेलवे स्टेशन बीएसफ के मुनाबाप पोस्ट से इतना नस्दीक है कि वहाँ सामने परिंदा भी उड़ रहा हो तो सीधे नजर आ जाता है साल 2006 में भारत और पाकिस्तान के बीच बाडमेर के रास्ते थारे एक्सप्रेस चलाई गई थी दोनों देशों की और से इमिग्रेशन, कस्टम और जाँच के लिए रेलवे स्टेशन बनाना तै हुआ था भारत ने जीरो लाइन से करीब डेड़ किलोमीटर दूर, मुनअबाब रेलवे स्टेशन पर ही समस्त सुविधा युक्त अंतरास्ट्य स्तरका रेलवे स्टेशन बनाया जबकि दूसरी और पाकिस्तान अपनी पर उतराया पाकिस्तान ने जीरो माइल से पंद्रा मीटर की ही दूरी पर तीन चद्दर डाल कर रेलवे स्टेशन खड़ा कर दिया बियस अफ और खुफिया एजनसी की और से केंद्रिय ग्रह मंत्राले को इस बारे में जानकारी भी दी गए लेकिन पाकिस्तान पर कोई फर्क नहीं पड़ा महा ने रिक्षक स्तर की बियस अफ एवं पार्क रेंजर्स की बैठक में भारत ने कहा की नियम के मुताबिक तेर सो मेटर की दूरी पर ये रेलवे स्टेशन होना चाहिए रेलवे अंतराज़्टे नियमो के विरुध है बियस अफ ने पाकिस्तान को खोकरा पार में अपना रेलवे स्टेशन बनाने की सलहा दिए लेकिन अब भी पाकिस्तान का रेलवे स्टेशन मुनाबाब पोस्ट के ठीक सामने है जो कि भारत की लिए एक बड़े खत्रे का सबब बन सकता है युद के हालात में पाकिस्तान इस रेलवे स्टेशन का गलत फाइदा उठा सकता है वुद के लिए बन सकता है